उत्तर प्रदेश विधान परिषद के मनोनीत सदस्यों के नाम पर मंथन अभी भी जारी है। हालांकि सूत्रों का दावा है कि बीजेपी की ओर से मशहूर कवि कुमार विश्वास को एम एल सी सीट का ऑफर दिया गया था, लेकिन उन्होंने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है। हालांकि बीजेपी के तीन और नामों पर मंथन चल रहे हैं। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने सी बी आई मामले में आप नेता और दिल्ली के पूर्व डिप्टी सी एम मनीष सिसोदिया की न्यायिक हिरासत चौदह दिनों के लिए बढ़ा दी है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के लंदन में दिए गए बयान पर राजनीति लगातार गरमाई हुई है। भारतीय जनता पार्टी विदेशी धरती पर देश का अपमान करने का आरोप लगाते हुए राहुल गांधी से माफी की मांग कर रही है। वहीं इस मामले पर मचे बवाल को देख राहुल ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखकर सदन में बोलने की इजाजत मांगी। वारिस पंजाब दे के प्रमुख अमृतपाल सिंह की तलाश जारी है। अभी तक अमृतपाल सिंह पुलिस की गिरफ्त में नहीं आया है। इस बीच पंजाब पुलिस की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जिसमें कॉन्फ्रेंस में पंजाब पुलिस ऑपरेशन अमृतपाल के संबंध में जानकारी दी। पुलिस ने बताया है कि अमृतपाल सिंह अभी भी फरार है। आई जी पी पंजाब ने कहा कि वारिस पंजाब दे प्रमुख अमृतपाल सिंह अभी भी नहीं मिला है। पुलिस उसे पकड़ने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। कोल इंडिया ने आने वाले दिनों में कोयले के दाम बढ़ाने के संकेत दिए हैं। कोल इंडिया के चेयरमैन प्रमोद अग्रवाल ने कहा है कि कोल के दाम बढ़ाने का मजबूत पक्ष है और कीमतें जल्द ही बढ़ाई जा सकती हैं। उन्होंने कहा कि स्टेक होल्डरों के साथ इस दिशा में बातचीत भी चल रही है। कोरोना मामलों में अचानक आए उछाल ने केंद्र सरकार से लेकर राज्य के माथे पर बल ला दिए हैं। कोरोना वायरस के प्रसार को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की बीस मार्च को एक बड़ी बैठक होने वाली है। बताया जा रहा है कि इस बैठक में कोविड उन्नीस के प्रसार को रोकने के मद्देनजर रणनीतियां बनाई जा सकती हैं। इस दौरान कोरोना गाइडलाइंस को लेकर भी कुछ बड़े फैसले किए जाने की संभावना जताई जा रही है। ओ टी टी पर इन दिनों काफी बोल्ड कंटेंट की बाढ़ आई हुई है। कई ओ टी टी के शोज और सीरीज में वल्गैरिटी से लेकर गाली गलौज की भी काफी भरमार है, जिसका बच्चों पर काफी बुरा प्रभाव भी पड़ रहा है। इसे देखते हुए अब केंद्र सरकार ने मोर्चा संभाल लिया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने साफ साफ कह दिया है कि ओ टी टी पर क्रिएटिविटी के नाम पर गाली गलौज और अश्लीलता अब बर्दाश्त नहीं की जाएगी। भारत के पूर्व कप्तान सुनील गावस्कर भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली पर बुरी तरह भड़के हैं। भारत के धाकड़ टॉप ऑर्डर बल्लेबाज विराट कोहली को लेकर लिटिल मास्टर सुनील गावस्कर ने अपने एक विस्फोटक बयान से बवाल मचा दिया है। अपनी ही पार्टी के खिलाफ मुखर रहने वाले पीलीभीत से बीजेपी सांसद वरुण गांधी के तेवर अब नरम पड़ गए हैं। एक वक्त यह चर्चा थी कि वरुण गांधी बीजेपी छोड़ सकते हैं, लेकिन बीते कुछ दिनों के सियासी घटनाक्रम ने इन सियासी अटकलों पर विराम लगा दिया है। अब माना जा रहा है कि वरुण गांधी दो हज़ार चौबीस में एक बार फिर से पीलीभीत से दम भरने के लिए तैयार हैं। अब बीजेपी सांसद ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को एक पत्र लिखा है।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी अब हिंदुत्व की राह पर चल पड़े हैं। यूपी की योगी सरकार के बाद धामी सरकार ने भी चैत्र नवरात्रि को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। उत्तराखंड की धामी सरकार चैत्र नवरात्रि के उत्सव के लिए हर जिले के जिलाधिकारी को एक एक लाख रुपए जारी करेगी। इसके साथ ही उत्तराखंड में चैत्र नवरात्रि नारी शक्ति उत्सव के रूप में मनाया जाएगा। बीते कुछ दिनों से उत्तराखंड में मौसम ने करवट ली है। पहाड़ों पर जहां बर्फबारी हो रही है, वहीं मैदानी इलाकों में बारिश और ओलावृष्टि हो रही है, जिससे एक बार फिर ठंड बढ़ गई है। मौसम विभाग का कहना है कि इसके अलावा कुमाऊं मंडल के जनपदों के कुछ स्थानों और गढ़वाल मंडल में कहीं कहीं गर्जन वाले बादल विकसित होने व गर्जन के साथ हल्की वर्षा होने की संभावना है। आगामी लोकसभा चुनाव और यूपी निकाय चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। यूपी में बीजेपी की सहयोगी निषाद पार्टी ने इन चुनावों को लेकर बड़ा ऐलान किया है। निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद ने कहा कि उनकी पार्टी आगामी चुनाव में भी बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी। इसके साथ ही उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ के कामकाज की जमकर तारीफ की और सपा, बसपा व कांग्रेस पर जोरदार हमला बोला। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर कहा, प्रधानमंत्री जी के मित्र गौतम अडानी पर विदेश की अड़तीस फर्जी कंपनियों से व्यापारिक संबंध होने का आरोप, कोई नोटिस नहीं। अडानी के जरिए रक्षा क्षेत्र में फर्जी कंपनी की घुसपैठ, कोई नोटिस नहीं। खुद सरकार पर नियम बदलकर अडानी को फायदा पहुंचाने का आरोप, संसद में चर्चा तक नहीं। बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान को अठारह मार्च को ईमेल के जरिए एक बार फिर धमकी भरा लेटर मिला था। इसमें लिखा गया था कि गैंगस्टर गोल्डी बरार को सलमान खान से बात करनी है। इसके बाद सलमान खान के मैनेजर की शिकायत पर पुलिस ने गोल्डी बरार और लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। वहीं इस धमकी भरे ईमेल के बाद से सलमान खान के घर के बाहर और ज्यादा सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। यूके में खालिस्तान समर्थकों के एक समूह ने उन्नीस मार्च को भारतीय उच्चायोग के बाहर अलगाववादी नेता अमृतपाल के झंडे और पोस्टर के साथ नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। अमृतपाल सिंह की तस्वीर वाले पोस्टर में लिखा कि free Amritpal Singh, we want justice, we stand with Amritpal Singh.